नमस्कार किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे आने वाले समय में नरमा कपास में तेजी आएगी या फिर मंदी आएगी। लेकिन उससे पहले किसान भाइयों, रोजाना नरमा कपास के ताज़ा भाव पाने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारी इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना। किसान भाइयों, आपको बता दें, इस साल अधिक बारिश होने से काफी किसान भाइयों की फसल खराब हो गई है, जिससे कि आने वाले समय में आपको नरमा कपास में तेजी देखने को मिलेगी। साथ ही आपको बता दें, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में नरमा कपास की मांग बढ़ने से लगातार एमसीएक्स मार्केट में नरमा कपास के भाव ऊपर की तरफ जा रहे हैं। वहीं घरेलू बाजारों में गिरावट अभी देखने को मिल रही है और जल्द ही नई आवक बाजार में आनी शुरू हो जाएगी। ऐसे में किसान भाइयों, आपको बता दें, घबराने की कोई बात नहीं है। आने वाले 15 से 20 दिनों में आपको जो 4 परसेंट नरमा कपास के भाव नीचे आए हैं वो एक बार फिर से ऊपर की तरफ देखने को मिलेंगे। तो आपकी इस विषय में क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।